नमस्कार दोस्तों, मैं भावनी मिश्रा अपने चैनल में आपका एक बार फिर से स्वागत करती हूँ। कैसे हैं आप लोग? माता रानी की कृपा आप सब पर बनी रहे। इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ कि मकर राशि में मैं आज शनिदेव प्रवेश करने वाले हैं, तो प्रवेश का शुभ मुहूर्त क्या है और विभिन्न राशियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा। बहुत लोग की साढ़े साती लग रही है, तो इससे संबंध में बहुत सारी जानकारी मैं आपसे शेयर करने जा रही हूँ, तो वीडियो के साथ बने रहिएगा। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। इस साल माघ अमावस्या के दिन यानी 24 जनवरी को शनि महाराज अपनी पहली राशि मकर में प्रवेश करेंगे। शनि के इस राशि परिवर्तन के साथ ही कई लोगों की ढैया और साढ़े साती समाप्त हो जाएगी, तो कुछ लोग इसके प्रभाव में आ जाएंगे। लेकिन ऐसा नहीं है कि साढ़े साती उतरी और उस आप बहुत अच्छे दिन शुरू हो गए। शनि महाराज को सभी ग्रहों में धीमी चाल से चलने वाला माना जाता है, इसलिए इस इनका अच्छा और बुरा प्रभाव आने जाने में कुछ वक्त लगता है। ऐसे में 24 जनवरी 2020 की दोपहर बारह बजकर चार मिनट पर जब शनि अपनी ही राशि मकर में जाएंगे तो कुछ लोग बहुत खुश हो जाएंगे और कुछ लोग बहुत बेचैन हो जाएंगे, क्योंकि उन पे साढ़े साती लग जाएगी। तो चलिए मैं आगे बताती हूँ कि यह राशि में परिवर्तन पहले कब हुआ था। यह राशि परिवर्तन 30 साल बाद हो रहा है। इसके पूर्व 15 जनवरी 1990 को राशि में परिवर्तन हुआ था। शनिदेव मकर राशि में 18 जनवरी 2023 तक स्वगृही रहेंगे। इसके बीच 30 अप्रैल 2022 से 19 जुलाई 2022 तक कुंभ राशि में गोचर करेंगे। तो अब मैं बताने जा रही हूँ कि विभिन्न राशियों पर इनका क्या प्रभाव पड़ेगा। तो सबसे पहले बात करेंगे मेष राशि की। शनि के गृह परिवर्तन से मेष राशि के लोग खिलखिलाएंगे और चैन की बांसुरी बजाने वाले हैं। ताम्रपाद का दसवां शनि नए रिश्तों के सहयोग में कामयाबी के नए कीर्तिमान स्थापित करेगा। कुल मिलाकर यह परिवर्तन मेष राशि के जातकों के लिए बहुत ही अच्छा होने वाला है। वृषभ वृष राशि, शनि का मकर में प्रवेश वृष राशि के लिए नए रिकॉर्ड बनाएगा। वृष राशि के जातकों का सूरज चढ़ेगा। इस राशि के लोग प्रसन्नचित्त नजर आएंगे। ये लोग राहत की सांस लेंगे। स्वर्ण चरण का नौवां शनि थोड़ी आर्थिक उलझन के बाद लाभ जरूर प्रदान करेगा। मिथुन राशि की बात करते हैं। शनि के इस गृह परिवर्तन से मिथुन राशि के लोग शनि की ढैया के असर में आ जाएंगे और कुछ परेशान नजर आ सकते हैं। रजत चरण का अष्टम शनि आर्थिक तनाव के साथ शारीरिक परेशानियों की पृष्ठभूमि तैयार कर सकता है। माता पिता को कष्ट से तनाव की आशंका बन सकती है। अब हम बात करेंगे कर्क राशि की। बात अगर कर्क राशि वालों की है तो इनके लिए शनि जब अपनी राशि में मुस्कुराएगा तो कभी आपको परेशान कर सकता है, लेकिन कुछ भी हो, ज़िंदगी में रोचकता आपकी बनी रहेगी। रचित पाए का सप्तम शनि रिश्तों में दरार लाने का काम कर सकता है, लेकिन साथ में मान सम्मान को नए आकाश तक पहुंचाएगा। सिंह राशि, मकर का शनि सिंह राशि के लिए हौसले को नई उड़ान देगा। रचित पात का छठा शनि आनंददायक है। यह आपके कैरियर को नया आकाश और मन में विश्वास लाएगा। इस दौरान जेबें आपकी भारी हो जाएंगी, जीवन में प्रसन्नता बनी रहेगी। कन्या राशि की बात करेंगे, जब शनि अपनी ही राशि मकर में जाएंगे तो जोश में आएंगे और कन्या राशि के लोग शनि की ढैया से मुक्त हो जाएंगे। रजतपात का पंचम शनि मिश्रित फल देने वाला है। कोई अच्छी खबर दिल खुश कर जाएगी। शारीरिक परेशानियों से राहत मिलने के आसार हैं। तुला राशि, मकर में शनि में तुला राशि के लोग चैन और बेचैनी दोनों का लुत्फ उठाएंगे, मतलब कुछ परेशान रहेंगे तो कभी काफ़ी खुश रहेंगे। रजतपात का तीसरा शनि तुला राशि वालों के लिए समृद्धि कारक होगा, जो लाभ भी पहुंचाएगा और जीवन साथी परिजनों से विवाद का संकेत भी दे रहा है, तो इस बात का आपको ध्यान रखना है। वृश्चिक राशि, जब शनि अपनी ही राशि मकर में प्रवेश करेंगे तो वृश्चिक राशि के लोगों पर इसका असर होगा कि ये लोग साढ़े साती से मुक्त होने का जश्न तो मनाएंगे। लौहपात का तीसरा शनि कैरियर को नया आसमान और जीवन को नई उड़ान प्रदान करेगा। धनु राशि की बात करेंगे, तकरीबन पौने पाँच वर्षों का कष्ट अब ढलान पर है। जब शनि अपनी ही राशि मकर में जाएंगे तब इस राशि के लोग साढ़े साती के अंतिम चरण में प्रवेश करेंगे। स्वर्णपात का या दूसरा शनि देश विदेश की सैर आपको करा सकता है और आपके खर्च में बढ़ोतरी करा सकता है। मकर राशि की बात करेंगे, शनि के मकर में प्रवेश के कारण मकर राशि वालों को स्वर्णपात का प्रथम शनि शारीरिक कष्ट दे सकता है। इसके अलावा मकर राशि के जातकों के लिए यह परिवर्तन शिक्षा और अनुभवों के भविष्य के सम्मान की पृष्ठभूमि बनाने वाला साबित हो सकता है, तो मकर राशि वालों को विशेष ध्यान देने की जरूरत है। कुंभ राशि की बात करेंगे, शनि के इस परिवर्तन से कुंभ राशि के लोगों पर शनि की साढ़े साती का प्रभाव पड़ सकता है। रजतपात का द्वादश शनि आर्थिक रूप से कुछ कमी देता हुआ प्रतीक हो रहा है, लेकिन इस दौरान किए गए सत्कर्म आपको आनंद की प्राप्ति कराएंगे। मीन राशि की बात करेंगे, शनि के मकर में आने पर मीन राशि पर कुछ ऐसा असर होगा कि इस राशि के जातक इस इस दौरान अपने जीवन को किसी उत्सव की तरह मनाते नजर आएंगे। जीवन के हर पल का आनंद लेते दिखेंगे। लोहपात का एकादश शनि मीन राशि को कैरियर में लाभ कराने के साथ देश विदेश की यात्रा कराएगा। तो ये था मकर राशि में प्रवेश जब शनिदेव कर रहे हैं तो विभिन्न राशियों पर इसका क्या प्रभाव पड़ रहा है। तो विशेष रूप से मकर राशि वाले, मिथुन राशि वाले, इन लोग पर इसका ज़्यादा प्रभाव पड़ रहा है। मेष राशि वालों को खुश होने की ज़रूरत है। तो चलिए आई आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर पसंद आया हो तो अपने दोस्तों के बीच में शेयर करिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद ये वीडियो देखने और सुनने के लिए। और हाँ, मेरा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करिएगा।